Voice of America Washington से प्रोग्राम हरदम रवां है ज़िंदगी के साथ यास्मीन जमील हाजिर है। इस प्रोग्राम को आप तक पहुंचाने के लिए हमारे साथ तकनीकी ताउन कर रहे हैं प्रोड्यूसर वीटो मीर और इंजीनियर लेनस रिमकस। हमारा ये प्रोग्राम मीडियम वेव नौ सौ बहत्तर पर पाकिस्तान और भारत के लिए रेडियो पर, जबकि दुनिया भर में हमारे सुनने वालों के लिए इंटरनेट पर बराह रास्त नशर हो रहा है हमारी website Urdu V O A dot com पर, जहां आप इसकी रिकॉर्डिंग प्रोग्राम के बाद किसी भी वक्त सुन भी सकेंगे और डाउनलोड भी कर सकेंगे। जबकि इसकी रिकॉर्डिंग प्रोग्राम के बाद मुस्तकिल तौर पर हरदम रवां है ज़िंदगी के फेसबुक पेजेस पर पोस्ट कर दी जाएगी, जिसे आप किसी भी वक्त सुन भी सकेंगे, शेयर भी कर सकेंगे और डाउनलोड भी कर सकेंगे। हमारे लिंक्स हैं Facebook dot com slash हरदम रवां है ज़िंदगी और हमारा दूसरा लिंक है Facebook dot com slash Yasmin Jamil V O A Urdu. और इन्हीं पेजेस पर आप हमारे मेहमानों के लिए सवाल भी पोस्ट कर सकते हैं। प्रोग्राम के दौरान हमारे मेहमानों से सवाल पूछने के लिए मुफ्त कॉल का हमारा नंबर होता है zero eight hundred seven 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 eight nine. तो लीजिए प्रोग्राम शुरू करते हैं। Voice of America Washington के प्रोग्राम हरदम रवां है ज़िंदगी में आज हमारे मेहमान हैं ऑनलाइन बिजनेस कम्युनिटी की एक मुमताज़ और कामयाब कारोबारी शख्सियत, जो कारोबारी दुनिया के इंतहाई कामयाब अफराद को कामयाब कारोबारी अफराद से मुंसलिक करके उन इंतहाई कामयाब अफराद को मज़ीद कामयाब और उन कामयाब अफराद को तेज़ी से इंतहाई कामयाब कारोबारी अफराद बनने में मदद दे रही है। हमारे मेहमान हैं एक डिजिटल मैगजीन्स पब्लिशर और जॉइंट वेंचर्स की एक कंपनी जेवी जीनियस के फाउंडर और सी ई ओ muhammad siddique, जो कारोबारी दुनिया के एक जदीद तरीन प्लेटफॉर्म पर कारोबारी दुनिया की एक जदीद तरीन कम्युनिटी को जदीद तरीन अंदाज से कारोबार करने और उसमें हैरत अंगेज कामयाबी हासिल करने में मदद करती है। पाकिस्तान के शहर रहीम यार खान से ताल्लुक़ रखने वाले एक कंप्यूटर साइंटिस्ट और अमरीकी रियासत जॉर्जिया के शहर अटलांटा के एक कामयाब बिजनेसमैन muhammad siddique इस वक्त चार डिजिटल मैगजीन्स के पब्लिशर और जॉइंट वेंचर्स हैं। लेकिन इसके साथ साथ वो जिंदगी के मुख्तलिफ शोबों में आगे बढ़ते हुए आम कारोबारी अफराद को भी कारोबारी पार्टनर्स और सरमायाकार तलाश करने और कामयाब बिजनेस के तरीके सीखने में मदद देते हैं।
हमारे मेहमान muhammad siddique इस वक्त मौजूद हैं जॉर्जिया अटलांटा से टेलीफोन पर हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम muhammad siddique साहब।
वालेकुम अस्सलाम। Thank you so much for having me.
बेहद शुक्रिया,
It's such an honor and blessing.
बेहद शुक्रिया आपका कि आपने अपने बेहद कीमती वक्त में से कुछ वक्त निकाला। प्रोग्राम हरदम रवां है ज़िंदगी के सुनने वालों के लिए। गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं और आपसे हमारा पहला सवाल ये है muhammad siddique साहब कि पाकिस्तान के शहर रहीम यार खान के चक एक सौ छह से सत्रह अठारह साल कबल कंप्यूटर साइंस में मास्टर्स की एक डिग्री के साथ और जेब में अपने एक दोस्त खलील अहमद से तीन हज़ार सात सौ पचास डॉलर उधार लेकर पहुंचे थे आप कनाडा के शहर टोरंटो में, जहां आपका कोई एक भी जानने वाला मौजूद नहीं था। लेकिन आपने सिर्फ तीन हफ्ते के अंदर अंदर हासिल की एक मल्टी नेशनल कंसल्टिंग कंपनी में कंसल्टिंग की जॉब और चंद ही साल में अपनी एक कंपनी शुरू करके कामयाब कारोबारी शख्सियत बन गए। तो कैसे, कुछ सुनाइए हमारे सुनने वालों को ये कहानी अपने कामयाब कारोबारी सफ़र की।
अगेन आपका बहुत शुक्रिया बुलाने का, और मेरी बहुत ऑनर है कि मैं अपने लोगों से ही अपनी स्टोरी शेयर कर रहा हूँ ना।
जी जी बिल्कुल।
ये मतलब मैंने मैट्रिक जो है चौरासी में रहीम यार खान से किया है, और बल्कि पायलट हाई स्कूल में ऐसे बात कर रहा हूँ चूँकि I am sure काफ़ी सारे मेरे क्लास फेलो भी सुन रहे हैं। और मैं एक गाँव जो है शहर से पाँच माइल दूर है, पाँच किलोमीटर दूर है, एक सौ छः पी, वेरी क्लोज टू पतन मनारा।
हम्म
वो एक हिस्टोरिक प्लेस है तो इसलिए मैं मेंशन कर रहा हूँ। तो लेकिन बंदा जितना भी बाहर रहता है हमेशा आपको अपना गांव जहाँ से आप होते हैं ना, you are more attached to that thing, आप कभी भी नहीं जाते।
हम्म हम्म
बल्कि मैंने इंटरव्यू के बाद चेक किया कि मेरे बाद अभी तक मेरे गांव से कोई तकरीबन ढाई सौ से तीन सौ फैमिलीज रहती हैं, किसी बंदे ने मास्टर डिग्री नहीं की।
हम्म और आप उस गांव के सत्रह अठारह साल के बाद भी पहले शख्स हैं जिसने मास्टर्स किया हुआ है और उसके बाद कोई मास्टर्स नहीं कर सका।
जी जी, that's unfortunate, ये हमारा रियलिटी है बेसिकली ना।
हम्म हम्म
Inshallah that probably will change because I'm trying to do as much as I can now and I was doing before as well. तो उसके बाद मैं छियानवे में May twenty seven on a Tuesday and ninety six I landed in Toronto. मेरा तो कोई जानने वाला नहीं था, और वहाँ से सीधे होटल में गए और तीन दिन में अपनी जो येलो पेजेस होती है, ये जो होटल के डेस्क में होती है, वहाँ से उठा के जितने रिक्रूटर्स होते हैं ना, ये जो जॉब आपको ढूंढ के देते हैं, उनको मैंने एक तरफ से पकड़ के, मैं मैं किसी को जानता तो नहीं, उनका फ़ोन नंबर उठा के, इंग्लिश तो अभी भी इतनी नहीं बोलनी आती, उस वक्त कितनी आती होगी, तो उनको बस ऐसे कॉलें शुरू कर दी।
हम्म जी, हम्म <laughs> अच्छा।
एक जैसे ऑपरेटर नहीं कॉल कर रहा था, कॉल पे कॉल कर रहा था, सुबह नौ बजे से शाम पाँच बजे तक कॉन्स्टेंटली मैं कॉल कर रहा हूँ। इंग्लिश भी बेहतर हो रही है, कोई ना कर रहे हैं, कोई हाँ कर रहे हैं, जैसे भी हुआ।
हम्म हम्म
बल्कि तीन दिन बाद वो जो होटल का फ्रंट डेस्क का ऑपरेटर होता है ना, जो मैनेजर होता है सामने जहाँ से चेक इन किया था होटल में, वो आके कहता है कि वो उसने नॉक किया डोर मेरे के, ये मैं क्या पता नहीं क्या हो गया।
जी जी,
वो कहता है आपकी मैंने फ़ोन लाइन चेक करनी है। मैं क्या हुआ?
कहता वो ख़राब है शायद, वो लाइन लाइट उसकी ऑन होती है ना, जब कमरे से कॉल हो रही थी तो उनको पता चल जाता है कि इस कमरे की लाइट ऑन है ना।
जी जी जी।
तो वो आया और कहता ये ख़राब। मैं नहीं नहीं वो ठीक है, मैं फ़ोन पे हूँ ना। वो कहता है ये तो आप हमारे तो पूरे चार लाइनें हैं, पचास सौ कमरा है इधर, तो आप तो एक लाइन तो आप ही तीन दिन से इस्तेमाल कर रहे हो। मैंने वो हफ्ते के लिए बुक किया है, इसके हम इसको रिन्यू नहीं करेंगे, आपको हफ्ते के यहाँ से निकलना है।
अच्छा।
और मैंने कहा अच्छा ठीक है, लेकिन आप आप इसमें दरमियान में ब्रेक भी करें ताकि दूसरे लोग भी इस्तेमाल कर सकें। Long story short, within आप मुझे तीन दिन में जॉब भी ढूंढनी है और प्लस मुझे वहाँ से होटल से निकल के कोई और होटल भी ढूंढना है। ये आपको पता है ना, अब जब आपको जानने वाले कोई ना हो फिर क्या करते हो बंदा।
बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा,
लेकिन आपसे जो बड़ी पावर है, अल्लाह ताला आपके साथ होता है।
तो आपने फिर जब होटल से निकले तो आपके पास तीन हफ्ते के अंदर अंदर जॉब थी।
जी, मैं तीन हफ्ते में मैंने अल्लाह का शुक्र है वो जॉब मिल गई। उसके बाद मैं पहली दफ़ा वहाँ की लोकल मस्जिद ढूंढी। मैंने कहा मुसलमान ढूंढते हैं या मिलते हैं पाकिस्तानियों से, यहाँ पे अकेला तो नहीं बंदा रह सकता ना।
हम्म
तो मैं मिला हूँ तो उधर मस्जिद में गए, वो कहते हैं मैं तो यहाँ, आप नए आए हैं? मैं कहा हाँ जी मैं तो नया आया हूँ। वो यहाँ तो मैं तो साल से आया हूँ, यहाँ नौकरी कोई नहीं है, मैं तो वापस जा रहा हूँ, मेरे पास वो जो पैसे थे वो भी खत्म। अपनी बेचारे स्टोरियाँ सुना रहे हैं ना।
हम्म हम्म हम्म
और मैं तो अंदर से, मुझे तो मेरे तो जॉब मिली थी, मैं तो उसके बाद मिलने गया हूँ ना किसी से।
बिल्कुल।
अब हर काम में अल्लाह ताला बेहतरी होती है। शुक्र है कि मैं किसी से पहले नहीं मिल गया, वरना तो मुझे सारे डिस्करेज कर देते कि आप यहाँ आ कैसे गए हो।
<laughs> अच्छा, तो फिर आपने उसके बाद एक उस कंसल्टिंग कंपनी में कुछ अरसा जॉब करने के बाद अपनी एक कंपनी बना ली।
जी, यहाँ दो दस महीने मैंने जॉब की है कनाडा में। उसके बाद वो दस महीने के अंदर ही मैंने अमेरिका में एक मेरे फ्रेंड थे, उनका नाम कफील खान है, मतलब हमने कुछ दस बारह साल इकट्ठे काम किया है।
अच्छा,
अभी भी फ्रेंड है, ये नहीं है कि वो ख़त्म हो गया।
तो फिर अपनी अलग कब हुई वो कंपनी और क्या कंपनी थी वो?
हाँ जी, नहीं वो मतलब पार्टनरशिप उनके साथ कर ली।
हम्म
बल्कि हुआ ये कि वो मतलब वो मैं तो नया था, वो तो यहाँ से बड़े सालों से रह रहे हैं।
हम्म
तो मुझे कहता है अच्छा आपको मैं वो ना दस फीसद देता हूँ, जैसे ना स्मॉल टेन परसेंट शेयर होता है, बाकी ये है कि आपने वो मतलब काम करेंगे, देखेंगे रिजल्ट देखेंगे तो होगा।
जी जी।
मैं कहा चलो ठीक है।
हम्म
फिर मैंने एक दफ़ा बात हुई, मैंने कहा कफील साहब मुझे ये बताएं कि मैं फिफ्टी फिफ्टी आपसे कैसे कर सकता हूँ, ये मैं मांग नहीं रहा, मुझे उसकी कंडीशन तो बताएं ना।
हम्म हम्म
कहते इसका इतना बिजनेस इतना हो जाएगा ना, फिर हम आपको फिफ्टी फिफ्टी कर दूंगा। I am happy to share with you कि छः महीने के अंदर अंदर मैं फिफ्टी परसेंट पे आ गया था।
अच्छा, और फिर अलग कंपनी आपने कब बना ली, कितने अरसे में?
ए, उनके साथ तकरीबन तीन चार साल के बाद मैंने साइड पे अपनी कंपनी खोल ली थी अलग ना।
अच्छा,
उसके बाद तो अल्लाह का शुक्र है पता नहीं कितनी खोली है, क्या हुआ है, मतलब it's too much you know.
उसके बाद का अभी हम कहानी आगे भी सुनेंगे, लेकिन आप के उस उन दोस्त खलील अहमद का क्या बना जिन्होंने आपको तीन हजार सात सौ पचास डॉलर उधार दिए थे?
ओ ये ना हुआ ये कि लास्ट टाइम दो हज़ार पाँच में मेरी बात हुई थी उनसे, उसके बाद ना बाई चांस राब्ता नहीं रहा, लेकिन मैंने पैसे तो उनको मैंने प्रॉमिस ये किया था कि जब मैं जाऊंगा कनाडा में, जब मुझे तनख्वाह मिलेगी और मैं आपको कमा के सबसे पहले मैं आपको दूंगा, इससे पहले घर वालों को पैसे दूं, ये मेरी आपसे प्रॉमिस है।
हम्म हम्म
वो he was so nice person और अभी भी वो नाइस है। कल बल्कि परसों मैंने उनसे उनको नौ साल के बाद ढूंढा है आपकी वजह से। मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने कहा कि उन खलील साहब को ढूंढे हमने।
तो हम कोशिश करेंगे कि आपके उन दोस्त खलील अहमद को अपने प्रोग्राम के आखिर में अपने सुनने वालों से मिलवाएं कि वो शख्स जिसने आ, हमारे आज के muhammad siddique साहब को muhammad siddique बनाने में इतनी बड़ी हेल्प की थी। Siddique साहब चाहते हैं कि उनका शुक्रिया सब दुनिया के सामने अदा करें और लोगों को बताएं कि इस तरह अगर आप एक दूसरे की मदद करेंगे तो कितनी तब्दीलियां आती हैं, न सिर्फ किसी एक शख्स की ज़िंदगी में बल्कि सैकड़ों हज़ारों लोगों की ज़िंदगियों में। तो अब आगे चलते हैं। Siddique साहब, ये बताइए कि आपने डिजिटल मैगजीन्स की पब्लिशिंग शुरू की तो कैसे, और हमारे सुनने वालों को पहले तो ये बताइए कि इलेक्ट्रॉनिक या ई मैगजीन्स, जिन्हें डिजिटल मैगजीन्स भी कहा जाता है, वो ऑनलाइन अखबारात से किस तरह मुख्तलिफ होते हैं और इंटरनेट और सोशल मीडिया के इस दौर में बिजनेस के शोबे में इनका अमल दखल और अहमियत क्या है?
जी, ये मैगजीन तो बड़े पता नहीं कितने सौ साल पुरानी इंडस्ट्री है ना। हम हमेशा पेपर वाले मैगजीन पढ़ते रहे, घरों में आते थे, डाइजेस्ट होता था, ये सारे हम बुक स्टोर पे गए, मैगजीन ले लिया।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म
अब जैसे जैसे ये आईफोन आया है, सैमसंग के फ़ोन आए, आईपैड आ गया, ये everything is I I I now these days ना।
हम्म
तो उससे क्या क्या लोगों के छोटे दूसरे फ़ोनों पे भी इंटरनेट है। अब हम पेपर ढूंढने की बजाय हम कहते हैं मुझे लिंक दे दो, अभी मैं फ़ोन पे चेक कर लेता हूँ। वो ये नहीं कहता कि मुझे लिख के दे दो किसी पेपर पे ना, किसी को फ़ोन नंबर भी तो कहता है मुझे टेक्स्ट कर दो।
बिल्कुल।
ये भी ई वो चीज़ हो जाती है ना। <clears throat> ये जो आईफोन है ये लाइक कंप्यूटर आपके पास है ना, सैमसंग मैं कोई भी एंड्रॉयड हो या आईफोन हो, वैसे मैं कोई कंसर्न नहीं, मैं किसी को प्रमोट नहीं कर रहा।
हम्म
तो इससे क्या है कि बंदे के पास एक डिवाइस है, आप जितनी चीज़ें उस पर तो जो मर्जी डाल दो, पिक्चर्स डाल लो, वीडियो डाल लो, जो भी कर लो। अभी ये लास्ट कोई यहाँ से पाँच छः साल में ये जो पब्लिशिंग मैगजीन है वो बहुत कम हो रहे हैं। अखबारें कई तो बिजनेस से बाहर हो चुकी हैं, मतलब they are out of business.
हम्म
और इसी तरह मैगजीन भी ऐसे ही हो रहा है, क्योंकि लोग प्रिंट जो है ना वो कम नहीं कर रहे, प्रिंट की कॉस्ट बढ़ गई है। आप पैसे तो बंदे से ज़्यादा नहीं चार्ज कर सकते, लेकिन रियलिटी ये है कि जो अब टीवी पे भी जो जैसे न्यूज़ कम सुनते हैं लोग, ऑनलाइन ज़्यादा पढ़ते हैं ना।
जी, अखबारात तो पढ़ते हैं, ये तो हमें मालूम है, लेकिन ये कि मैगजीन्स भी छप रहे हैं ये आम लोगों को शायद मालूम ना हो।
हाँ जी, हाँ जी, मैगजीन भी छाप रहे हैं। There are over in world there are over ten million magazines, एक करोड़ मैगजीन अगर करोड़ों में बात करें ना इस वक्त वैसे मैगजीन है, लेकिन ऑनलाइन जो है ना अभी ये जो ई मैगजीन जो हमें ये बड़ी नई चीज़ है, ये अभी कोई मेरे ख्याल दस पंद्रह हज़ार होंगे टोटल।
तो इस वक्त मौजूद हैं।
अब दस मिलियन और दस पंद्रह हज़ार में तो बड़ा फ़र्क है ना।
तो इनमें क्या फ़र्क है? इलेक्ट्रॉनिक जो ईमेल अखबारात हैं और इनमें डिजिटल मैगजीन्स में कोई फ़र्क है या दोनों एक ही चीज़ है तकरीबन?
अखबार तो होता है कि उसमें रोज़ की न्यूज़ आती है ना, उसका जो साइकिल है वो अगले दिन ख़त्म हो जाता है।
जी जी हाँ, लेकिन उसमें ऑडियो वगैरह वीडियोस वगैरह नहीं होती।
हाँ जी, कभी होती भी है न्यूज़ में भी।
हम्म
इस इस मैगजीन में अब अभी ये ऑनलाइन चूँकि आ गए ना, और आईफोन ये दूसरे फ़ोनों पे आप वीडियो भी ऑडियो भी उस मैगजीन में आप टेक्स्ट भी डाल सकते हो, जैसे आर्टिकल लिखे होते हैं, और उसमें वीडियो भी डाल सकते हो, उसमें आप इंटरव्यू, ये वाला इंटरव्यू भी उसमें डाला जा सकता है।
जी। हम्म अच्छा। अच्छा अच्छा।
और ये कि और कोई लिंक और उससे कोई एडिशनल इन्फॉर्मेशन चाहिए आप जैसे लिखा है उससे राब्ता भी कर सकते हो। और मैगजीन का असल जो टॉपिक होता है वो टॉपिक वाइज टॉपिक होता है ना।
हम्म हम्म
न्यूज़ तो होता है कि उसमें किसी भी टाइप की न्यूज़ आ जाएगी ना, अब मैगजीन होती है कि वो बिजनेस को ग्रो करने का मैगजीन है या फैशन का मैगजीन है या फैशन डिज़ाइनर का मैगजीन है, तो वो उस टॉपिक पे ही लोग बात कर रहे होते हैं।
जी। हम्म हम्म।
फिर आप और प्लस मैगजीन बंदा उस वक्त पढ़ता है जब वो कहता है अच्छा अभी मैं आराम से इस टॉपिक पे देखता हूँ। जैसे लेडीज जो हैं वो फैशन की चीज़ें देखने में फैशन का मैगजीन उठा के देखती हैं ना।
तो आपके जो इस वक्त चार से ज़्यादा आपके डिजिटल बिजनेस मैगजीन हैं जो आप पब्लिश कर रहे हैं, और आपकी अपनी एक कंपनी है जॉइंट वेंचर्स या जेवी जीनियस, जिसके आप फाउंडर भी हैं, प्रेसिडेंट भी हैं, तो कुछ बताइए तफसील के आपके जो मैगजीन्स हैं अगर बिजनेस पर फोकस्ड हैं तो किस तरह के वो बिजनेस पर वो फोकस्ड हैं, वो किन के मैगजीन्स हैं जिनको आप पब्लिश करते हैं?
जी, ये जैसे आपने बताया कि ये that's a very good question by the way. तो ये जो जेवी जीनियस है ये जॉइंट वेंचर्स की कंपनी है। मैं जॉइंट वेंचर को पिछले पंद्रह साल से जो मेरी सक्सेस का जो बेसिक फैक्टर, अगर आप एक चीज़ उठाओ ना, मुझे एक चीज़ बताओ जिसकी वजह से आपको ये कामयाबी हुई है, तो वो जॉइंट वेंचर्स थी।
हम्म
तो अब मैंने ये देखा जब मैंने वो कंपनी अपने पार्टनर के साथ हमने टू थाउजेंड एट में बेच दी, मतलब we made significant change, very good money. और उसके बाद मतलब मैंने कहा कि अच्छा अब सारा जो आप काम कर लेते हो उसमें आपने सबक क्या सीखा है? हर काम में तो बड़े सारे काम होते हैं, तो उसमें से असल जो मैंने देखा कि जो जॉइंट वेंचर की वजह से we were that much successful. अब मैंने कहा मैं इसके बाद जो करूंगा, और I really like that part, मैं सिर्फ जॉइंट वेंचर्स ही करूंगा और कुछ नहीं करूंगा ना। तो अब फिर उसको ये मैगजीन जो है टिपिकली जो हर कोई मैगजीन करता है ना, मैं उस तरह नहीं कर रहा, मैं मैगजीन को जॉइंट वेंचर वाला माइंड इस्तेमाल करके कर रहा हूँ।
हम्म हम्म।
You have to do something different.
फिर आगे किन किन के साथ मिलकर कर रहे हैं आप ये जॉइंट?
अभी ये जो लोग हैं इसमें एक है बिलियनर मेंटर मैगजीन, ये आई ट्यून पे अगर आपका आईफोन है, आईपैड है उस पे है, इंटरनेट पे अगर आपने देखना है गूगल में सर्च करें बिलियनर मेंटर मैगजीन, मतलब कि आप उसमें मतलब कर सकते हैं।
हम्म हम्म
और ये बल्कि ये इसको फ्री में भी मतलब पढ़ा जा सकता है, मतलब तीन चार महीने का कोई पैसों का नहीं चक्कर, ये फ्री में भी देख सकते हैं। उससे क्या होता है कि जो जो बड़े टॉप के एक्सपर्ट हैं ना वर्ल्ड वाइड, वो उसमें लिखते हैं अपने टॉपिक पे।
हम्म
They are like hundred of million dollar company या बिलियन डॉलर कंपनी, जो आम आम लोग नहीं होते ना सक्सेसफुल, वो ये शेयर करते हैं आम बंदे से, मेरे जैसे से। मैं भी स्टूडेंट ही हूँ सबकी तरह, मैं उस मैगजीन से मैं सीख भी रहा हूँ ना।
जी जी जी।
जब वो मैसेज देते हैं तो मैं, मैं उनसे क्वेश्चन में ये पूछता हूँ कि आप एक आम बंदा जो है जिसने अभी शुरू किया है काम या शुरू करने वाला है या उसने थोड़ा सा सक्सेस ले ली है, लेकिन उसमें आम बंदे मतलब उसमें और hundred of million dollar company में सोच में प्रोसेस में तो बड़ा फर्क होता है। हम उनसे कोशिश करते हैं कि अपनी सारा जो है ना वो हमें मेंटर करे, हमें बताए स्टेप बाय स्टेप कि ये वो कैसे किया है।
अच्छा, उसके जो कारोबारी जिंदगी की कामयाबी के राज पूछते हैं आप?
बिल्कुल राज पूछते हैं और सिंपल लैंग्वेज में। वैसे तो वो जब बात अपनी मर्जी से, जैसे आप मुझे बड़े आराम से वो सिंपल लैंग्वेज में ताकि आपके ऑडियंस को समझ आ जाए, ये इस तरह मैं बता रहा हूँ ना, वो इसी तरह ही मैं उनसे पूछता हूँ।
जी। हम्म हम्म।
ये जो आप काम मेरे साथ कर रही, मैं दूसरों के साथ भी यही करता हूँ।
अच्छा, तो फिर वो जब वो अपने राज खोल देते हैं तो वो सारे पब्लिश होते हैं उन मैगजीन्स में?
हाँ <laughs> हाँ जी, उन मैगजीन्स में हम उनका वीडियो इंटरव्यू भी करते हैं, ऑडियो भी करते हैं, ताकि वो उसको कई दफ़ा बंदा विजुअली वो जो है ना वो ज़्यादा एक्सप्लेन कर सकता है ना।
अच्छा अच्छा अच्छा, तो फिर उन मैगजीन्स को आप प्रमोट कैसे करते हैं?
मैं बेसिकली मैं मार्केटर हूँ, मैं मार्केटिंग करता हूँ।
हम्म
सोशल मीडिया पे करते हैं, जैसे फेसबुक पे ओवर बिलियन लोग हैं, हम बिलियन बंदे को तो हर चीज़ नहीं चाहिए ना।
हम्म
हम देखते हैं कि ये मैगजीन किसको पढ़ना है। हर मैगजीन की एक टारगेट मार्केट होती है।
जी
जैसे ये फैशन डिजाइनर का अगर मैगजीन हुआ, ये मैं बात इसलिए कर रहा हूँ कि वो तो लेडीज को एक सेकंड में समझ आती है ना बात।
बिल्कुल। <laughs> जी जी।
<laughs> वो वो उस लेडीज को उस एज ग्रुप में, इस शहर में, इस कंट्री में आप टारगेट करके उन्हीं को सिर्फ शो करते, बाकियों को नहीं।
तो कैसे, यानी फेसबुक के थ्रू और और क्या जरिया होता है?
और और ट्विटर पे है, लिंक्डइन पे तीन सौ मिलियन लोग हैं, उनको करते हैं।
अच्छा अच्छा
मतलब हमें तो तीन सौ मिलियन नहीं चाहिए ना, आपको तो point zero zero one percent ही चाहिए होता है ना।
अच्छा अच्छा। तो इस तरह आप अपने उन उन मैगजीन्स को पब्लिश करते हैं या प्रमोट करते हैं, तो फिर जिन लोगों ने आपसे राब्ता किया या उन उन, उन ओनर से राब्ता किया, तो फिर क्या होता है, उन दोनों को आप किस तरह मिलवाते हैं?
जी, इसमें मैगजीन में ना काफ़ी सारे लोग इन्वॉल्व होते हैं। एक तो हर हर जो बंदा है उसको कंट्रीब्यूटर कहते हैं, जो उसमें आर्टिकल लिखता है या इंटरव्यू देता है ना, वो एक्सपर्ट है ना, जैसे बुक ऑथर होता है उसको कंट्रीब्यूटर कहते हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल।
हर हर इशू में पंद्रह से बीस कंट्रीब्यूटर होते हैं। अब अब मुझे उसका फायदा, और ये एक ओनर होता है उसको एडिटर इन चीफ कहते हैं। मेरा एडिटर इन चीफ से रिलेशनशिप है, ठीक है, मैं पब्लिशर हूँ दरमियान में।
हम्म
अब हर महीने या हर इशू में जब मैगजीन पब्लिश होता है तो मैं हर मैगजीन के थ्रू पंद्रह से बीस नए बड़ी टॉप क्वालिटी के लोगों से मेरा रिलेशनशिप बन रहा होता है। ये रिलेशनशिप की दुनिया सारी, आप किस, कौन किसको जानता है, नेटवर्किंग ये पूरी दुनिया में ऐसा है।
नेटवर्किंग। हम्म
जैसे वो ये नहीं है कि आपको कितना नॉलेज है, नॉलेज की अपनी जगह है, वैल्यू है, मैं कोई डिस्काउंट नहीं कर रहा। और आपको, आप किस किस को जानते हो, एग्जाम्पल
अच्छा, फिर जब आप उनको जान गए तो उस, उनका आपका आप डेटा इकट्ठा कर लेते हैं।
डेटा इकट्ठा कर लेते हैं, फिर उनसे और बात करते हैं कि और बिजनेस क्या कर सकते हैं आपस में।
अच्छा
और इमेजिन करेंगे कि जिस बंदे की सौ मिलियन डॉलर की, दस मिलियन डॉलर की, मतलब रियली सक्सेसफुल कंपनी हो, हजारों उनके एम्प्लॉयज हों, वो बंदा अगर आपको कहे कि अच्छा हाँ सिद्दीक हम आपस में मिलके कर लेते हैं ये काम, वो छोटा सा भी करेगा फिर भी बहुत बड़ा काम होगा ना वो।
अच्छा, तो वो जो लोग आपके पास डेटा में होते हैं उनको आप उन बड़े सरमाएकारों से फिर मिलवाते हैं?
जी, वो आपस में तो नहीं, मैं तो सबको जानता था लेकिन आपस में नहीं जानते होते ना।
जी
वो तो वो तो एक ही करके आ रहा है ना आपके पास।
जी।
अब वो कहते हैं मुझे इस तरह का बंदा मिला दें, मैं अब मेरे पास तो हर महीने आ रहे होते हैं लोग, अब मैं उनको आपस में जब मिलाता हूँ, जब आपस में कोई बिजनेस करते हैं, वो तो दरमियान में मेरा एक छोटा सा पोर्शन होता है, स्मॉल कट।
तो इस तरह वो फिर जब आखिरकार दोनों बिजनेस के लोग आपस में मिलते हैं तो जिसने सरमायाकारी करनी होती है या जितना जितना करना, तो वो फिर बाद में अपने आपस में करते रहते हैं और आप उनसे फिर अलग हो जाते हैं एक तरह से।
नहीं, मैं अलग नहीं, वो जब तक ट्रांजैक्शन आपस में करते रहेंगे ना, मेरा दरमियान से छोटा सा हिस्सा, जैसे कहते हैं मेरा छोटा सा हिस्सा होता है, वो मुझे मिलता रहेगा।
हम्म हम्म। जब तक कि वो बिजनेस करेंगे आपको उनका इसको कमीशन कहेंगे। फिर
हाँ जी, आप कमीशन कह लें या।
आप कह रहे थे कि चार मैगजीन्स हैं, तो दूसरे मैगजीन्स भी जल्दी जल्दी बताइए कि वो क्या किस बारे में है।
हाँ जी, एक दूसरा मैगजीन है लाइफस्टाइल एंटरप्रेन्योर मैगजीन। ये जो बिजनेस जो घरों से लोग काम करते हैं, ये छोटा ऑफिस है, दो एम्प्लॉई हैं, तीन एम्प्लॉई हैं, उसमें मेजोरिटी लोगों कहते हैं मैं जॉब नहीं करनी है, मैंने बिजनेस करना है।
हम्म जी,
ये शौक तो हर एक को है ना, लेकिन उसको ये नहीं पता कि जॉब करना तो एक काम है, बाकी तनख्वाह आपको पक्की मिल जानी है, लेकिन अपने बिजनेस में तो बहुत काम करना पड़ता है। और सारा वो चालीस घंटे की बजाय वो आठ अस्सी घंटे हफ्ते के काम कर रहा होता है। लेकिन वो जो है ना, वो रियल उसने उसने क्या किया, अपने लिए जॉब ढूंढ ली, बेसिकली अपनी जॉब ही ढूंढ ली है। वो बिजनेस नहीं है। बिजनेस वो होता है जिसमें आप मर्जी से जहाँ आना जाना भी हो, अपनी फ्लेक्सिबिलिटी भी हो ना।
हम्म
उसमें ओनली अट्ठानवे परसेंट जो लोग बिजनेस करते हैं वो सिर्फ अपनी जॉब ही ढूंढ रहे होते हैं, सिर्फ अपने बिजनेस में। दो परसेंट लोग सक्सेसफुल होते हैं, उसको कहते हैं उन्होंने अपनी लाइफ स्टाइल अर्न कर लिया है, कोई जहाँ वेकेशन पे जाना चाहें, इंटरनेशनल ट्रैवल करना चाहें, बीच पे जाना चाहें, जो भी वो अपनी मर्जी से कर सकते हैं। हम उन लोगों को ढूंढते हैं जो टॉप के टू परसेंट हैं, जिन्होंने अपना बिजनेस शुरू किया था और they have made it to the top. उनको कहते हैं कि आप ये दूसरे बिजनेस वालों को बताएं जो भी बेचारे अपने अस्सी घंटे हर हफ्ते काम करते हैं, वो किसी के लिए जब जॉब करता था चालीस घंटे करता था, अब वो अस्सी घंटे काम कर रहा है। उसको बताएं कि आपने अपने आप को उससे पुल करके ऊपर कैसे लेके गए।
तो यही सारा कुछ हर हर सिस्टम में, हर मैगजीन में आप यही कर रहे हैं कि कामयाब लोगों के इंटरव्यूज करते हैं उस उस मखसूस शोबे के। तो उसमें एक तो आपका ये लाइफस्टाइल का मैगजीन हो गया और बाकी दो बाकी
हाँ जी, ये एक और वर्क फ्रॉम होम मैगजीन, जो लोग घरों से काम करते हैं। वैसे मैं मैं आपके सारे व्यूअर्स को, लिसनर्स को बताना चाहता हूँ कि मैं घर से काम करता हूँ, पंद्रह साल हो गए मुझे
पंद्रह साल से घर में बैठे इतना शानदार काम कर रहे हैं कि और हज़ारों लोगों को और सैकड़ों लोगों को मज़ीद काम से लगा रहे हैं और उनको मज़ीद कामयाब बना रहे हैं कारोबार में।
बस। जी
अच्छा, हम अपने सुनने वालों को बता दें कि हम इनके चारों मैगजीन्स के जो लिंक्स हैं वो हम अपनी फेसबुक पेजेस पर पोस्ट कर देंगे, तो उसमें मज़ीद तफसीलात भी आपको मिल जाएंगी कि इनके ये मैगजीन जो है क्या क्या कुछ कर रहे हैं। इस वक्त हमारे प्रोड्यूसर कह रहे हैं कि एक छोटे से ब्रेक का वक्त हो गया, तो ब्रेक के बाद हम बाकी बातें करेंगे। Siddique साहब, हमने तो हमेशा से यही सुना कि कभी किसी जानने वाले के साथ कारोबार ना करना, क्योंकि दोस्ती को नुकसान पहुंचता है और आखिरकार अलग ही होना पड़ता है। लेकिन आप जॉइंट वेंचर्स को प्रमोट कर रहे हैं, तो क्या पुराने कामयाब कारोबारी अफराद के तजर्बात वाकई अब नए दौर के तकाज़ों से हम आहंग नहीं हो रहे, या आप समझते हैं कि उनकी अफादियत भी एक अंदाज से अभी तक बरकरार है?
नहीं जी, उनकी वैल्यू इतनी ज़्यादा है कि मैं एक्सप्रेस भी नहीं कर सकता।
अच्छा,
जो हमारे बड़ों का, पेरेंट्स का, अंकल्स का जो एक्सपीरियंस होता है, तजर्बा किसे कहते हैं।
जी जी।
अब तजर्बे का कोई रिप्लेसमेंट नहीं है। वो कहते हैं कि मैंने शॉर्टकट ढूंढ लिया तजर्बे का, वो कहते हैं वो क्या है, वो भी तजर्बा ही है, ठीक है।
<laughs> जी।
अच्छा, अब वो बड़ों का ये होता है, मतलब वो बिजनेस में हूँ या आपके पेरेंट्स हूँ, डजेंट मैटर, बड़े तो बड़े ही होते हैं ना, जिनके जो इस सारे काम से गुजर चुके होते हैं।
हम्म।
किसी भी सक्सेस करने के लिए उसका आपको जहाँ पे आप खड़े हैं, आपको पता मैंने यहाँ से यहाँ जाना है, जो भी जगह है, जो वहाँ से दस दफ़ा जा चुका है ऑलरेडी उस रास्ते में, वो बताएगा यहाँ पे जाना, यहाँ पे लेफ्ट करना, यहाँ पे राइट करना, यहाँ ना करना है, वहाँ पे वो एरिया खतरनाक है। अब ये कि what not to do, that's very important.
अच्छा,
आप कोई भी काम करने के लिए आप कहीं गवर्नमेंट की वेबसाइट पे जाओ या किसी काम पे जाओ, वो कहता है ये आपने पचास चीज़ें कर रहा हो तो मैं आपका ये काम हो जाएगा, ये कहते हैं ना। उसमें ये नहीं बताता कि ये काम नहीं करना, वो तो लिखा नहीं होता, वो नहीं, वही असल तजर्बा है।
वो नहीं लिखा होता। अच्छा।
अभी आप वैसे कहते हैं नहीं नहीं वो तो मैं बुक पढ़ के कर लूंगा जी, मैंने Siddique से बात करके क्या करनी है, ये आम सी बात है ना बिल्कुल।
हम्म
अच्छा, अगर आप अपना घर बना रहे हैं तो आप क्या बुक पढ़ के अपना घर बना लोगे? फिर आप जो डेवलपर अपना घर बनाता है, बिल्डर, उस वो उसको क्यों आप हायर करते हो? अगर आपको ये कोई मेडिसिन का मसला है, बीमार हो गए, तो आप अपनी वो बुक पढ़ के खुद ही मेडिसिन अपने आपको सब्सक्राइब कर लो, और डॉक्टर के पास क्यों जाते हो? हालांकि वो भी किसी किताब से पढ़ के बता रहा है ना, लेकिन उसका तजर्बा इतना ज्यादा है कि ये वाली ऐसे खानी है, ऐसे करना है, फिर आप ठीक हो जाओगे, ये एहतियात करनी है, ये नहीं करना।
जी। हम्म।
अब हर काम के लिए तो आप बड़ों के पास जाते हो, लेकिन जब आप बिजनेस की बात आती हो, कहते नहीं आप मुझे बता दें, मैं खुद ही कर लूंगा।
<laughs> तो आप ये कह रहे हैं कि बिजनेस शुरू करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि कोई उस्ताद आपका आपको पहले आपको बताए।
<laughs> ये इससे देखें, आप स्कूल में या बच्चा जब चलना शुरू होता है, वो पेरेंट्स उसके उस्ताद ही होते हैं। जब वो कहते हैं बच्चा आप चलो, गिरेगा तो हाथ पकड़ लेगा, हालांकि बच्चा वो एंड पे चलना शुरू करता है, लेकिन वो साथ साथ उसको वॉच कर रहे होते हैं, बता रहे थे ऐसे करना ऐसे नहीं करना। उसके बाद आप स्कूल में जाते हो, kindergarten, primary, high school, सारा हमेशा तो आपने सोलह आपने एम एस सी किया है, हाई स्कूल में जो भी किया है, आप उस्ताद के साथ साथ काम करते रहे हो। और उसके फौरन बाद आप कहते हैं अच्छा मैंने बिजनेस अपना शुरू करना भी, आपने क्या सीखा, मैं खुद ही कर लूंगा पढ़ पढ़ के।
बिल्कुल।
ये कोई सेंस नहीं बनता इस बात का वैसे ना। ये मैं मुझे भी वैसे पहले नहीं पता था, जब मैंने सोचा कि हाँ ये ऐसे है, मेरे जब मेरे मेंटर्स हैं, मैं जिनसे मैं सीखता हूँ, उससे फिर मुझे इसकी वैल्यू नजर आई। That's why कि आज मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ कि किसी कोई भी आपने काम करना हो, कोई भी, आप उस फील्ड के जो टॉप के लोग हैं ना, जो ऑलरेडी सक्सेसफुल उसी फील्ड में हैं, उनके जैसे कहते हैं ना पाँव पड़ जाओ कि आप मुझे सिखाओ, वो आपको बताएंगे क्या करो और क्या ना करो।
हम्म हम्म।
जो ना करने वाली बात है ये उससे भी ज्यादा है जो करने वाली करने वाली तो बुक में ही पढ़ लोगे, लेकिन जो ना करने वाली बात है वो नहीं बता।
लेकिन ना ना करने वाली बात वो बताएंगे जो जो उसके शोबे के माहिर होंगे।
जी
तो पहली चीज़ ये है कि आप किसी माहिर के साथ राब्ता करें।
हाँ जी,
लेकिन अब माहिरीन को ढूंढना ख़ास तौर पर आजकल के दौर में और उनसे राब्ता करना कोई आसान काम आप समझते हैं?
ये बल्कि आज के दौर में इतना आसान है कि आप सोच भी नहीं सकते। हम सारे लोग फेसबुक पे, लिंक्डइन पे, आप तो सारे लोग उधर हैं ना, हम फेसबुक पे लोगों की तस्वीरें देखते हैं, बातें करते हैं, ये वो जो भी, मुझे कहेंगे नहीं है, जो जिसका दिल करता है वो करे, मैं कोई मसला नहीं है। वहाँ पे वो बंदा वो उससे विजडम सीख करने के लिए तो बंदा अवेलेबल है ना।
हम्म।
हाँ, आप उससे चिट चैट करने की बजाय, ऐसी गपशप लगाने की बजाय आप काम की बात कर लो उससे।
लेकिन क्या कोई ऐसी चलें इससे पहले मैं आपसे ये सवाल कर लूँ कि ऑनलाइन जो बिज़नेस है आजकल, इसकी अहमियत क्या है और किन किन शोबों में आजकल ऑनलाइन बिज़नेस हो सकता है या हो रहा है?
जो आप सोच सकते हो ना वो हो सकता है।
तो जो आदमी कुछ सोचे तो क्या कोई ऐसी ऑनलाइन वेबसाइट्स मौजूद हैं जहां वो जाकर अपने इन्वेस्टर्स ढूंढ सके, अपने जॉइंट वेंचर्स ढूंढ सके?
हाँ जी, ये जॉइंट वेंचर ढूंढना और इन्वेस्टर ढूंढना, ये सब कुछ पॉसिबल है। बल्कि आजकल तो होता ही सारा ऑनलाइन है। ऑनलाइन से शुरू होता है, बाद में मिलते हैं, बात करते हैं, कनेक्शन जो है ना ऑनलाइन बनता है।
तो क्या आप मशवरा देंगे इस वक्त जो लोग चाहें कि उनको ऐसी वेबसाइट्स मिल जाएं, कुछ ऐसी हैं मशहूर जो आप रेफ़र कर सकें इस वक्त?
जी बिल्कुल, उसमें ये एक सबसे पहले तो मैं वो वेबसाइट देता हूँ जो लोग कहते हैं ये मेरा लड़का लड़की जो है ना मैट्रिक की हुई है, हाई स्कूल किया हुआ है और कॉलेज में पढ़ रहा है, अब मेरे पास ना वो वैसे नहीं अफोर्ड करने के, बच्चा भी कुछ ना कुछ साथ में करना चाहता है लेकिन बाहर नौकरियां नहीं है। सब ये सबसे बड़ा मसला तो ये है ना, क्योंकि मुझे पता है मैं भी अपने पेरेंट्स से मतलब डिपेंडेंट था ना, हम सारे डिपेंडेंट होते हैं ना अपने बड़ों पे।
हम्म बिल्कुल।
उसके लिए ये वेबसाइट नोट करें, Fiverr, F like F I V E R R,
hmm hmm F I V E R R,
या जैसे डबल आर पाकिस्तान में कहते हैं, Fiverr dot com.
जी जी, Fiverr. hmm Fiverr dot com वो वेबसाइट है जहां पर वो लोग जाकर क्या करें?
वहाँ पे आपको जो भी काम आता है, आपको ग्राफिक डिजाइनर करना आता है, आपको सॉन्ग सिंग करना आता है, आपको किसी को बर्थडे विश करना आता है, मैं छोटी सी बात है, वो हर काम पाँच डॉलर में होता है।
हम्म अच्छा।
और यहाँ पे मिलियंस लोग दुनिया में बैठे काम कर रहे हैं, आप एक में दो, और ये वेबसाइट फ्री है, इसमें कोई पैसा नहीं आपसे मांगेंगे।
हम्म
आप काम करोगे तो पैसे देंगे, लेंगे नहीं आपसे कभी भी। इसमें वो होता है ना ऑनलाइन ये फ्रॉड है कोई, ये सबसे पहले कहते हैं ये कोई फ्रॉड है, ये फ्री में है।
अच्छा अच्छा।
मुझे पता है पाकिस्तान से लोग समझते हैं कि वो फ्री है, हाँ ठीक है <laughs> वहां पे चले जाएंगे।
<laughs> तो फिर वहां चले जाएंगे। तो तो फेसबुक पर सवाल पोस्ट किया था कैसर खान खटक ने कि वो कोई कारोबार करना चाहते हैं तो क्या करें। इसी तरह फारूक आफरीदी ने लिखा था कि वो एम बी ए के एक तालिब इल्म हैं और वो कोई कारोबार करना चाहते हैं तो वो क्या करें। तो अब आपका जवाब उनके लिए एक तो ये वेबसाइट हो गया, और क्या उनसे कहेंगे आप?
दूसरा ये कि ये जिन्होंने एम बी ए किया हुआ है, इसका मतलब वो तो ज्यादा एजुकेटेड है ना। अभी हाँ, अच्छी बात है, मतलब आप आपके दिमाग में तो ये कि साल बाद छह महीने बाद एम बी ए खत्म हो जाएगा ना।
हाँ, नहीं अभी एम बी ए किया नहीं है, स्टूडेंट हैं, लेकिन जिस तरह आपने भी कहा। जी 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 जी।
हाँ, उसके बाद वो क्या करे, अब वो जिस टाइप का वो कोर्स कर रहा है, फिर उसको उसके अंदर उसका इंटरेस्ट किस चीज़ का है, उसका अंदर से जो इंटरेस्ट है, पैसों के लिए ना काम करना कभी भी, जो भी आप काम सिर्फ पैसों के लिए करोगे उसमें फेल है।
हम्म
मैंने अभी तक सक्सेसफुल बंदा पैसों के लिए काम करता हुआ नहीं देखा एक भी।
हम्म
जिसको अंदर से आपको ये मुझे मार्केटिंग अच्छी लगती है, मुझे फाइनेंस अच्छी लगती है, अब वो अकाउंटिंग, ये सवाल अगर ज़्यादा क्वालिफाई करके पूछते हैं ना कि ये मैं चीज, ये चार चीज़ें हैं, ये मैं कर रहा हूँ, ये चार चीज़ों को मैं कंसीडर कर रहा हूँ, इसमें से आपका क्या मशवरा कि ये कौन सा इसकी मार्केट आजकल है या नहीं है, वो एक मोर अच्छा स्पेसिफिक सवाल होता है ना।
हम्म हम्म
लेकिन ये जो कैसर साहब हैं, ये दूसरे साहब हैं, ये अगर उस नंबर मैं नंबर देता हूँ, अगर उस पर मुझे टेक्स्ट कर दें, हमें टेक्स्ट कर दें, तो मैं इनको फॉलो अप करके जवाब दे दूंगा। मैं I want to help as many as people I can.
तो आप अपना टेक्स्ट के लिए जो देना चाहें तो वो दे दीजिए नंबर इस वक्त।
जी, ये नंबर है, ये अगर आप पाकिस्तान से कर रहे हैं तो ज़ीरो ज़ीरो वन करना पड़ेगा शुरू में। अगर आप आप दुनिया पूरी दुनिया से कर सकते हैं ज़ीरो, अगर आप you America से कर रहे हैं तो फिर आपको ज़ीरो ज़ीरो वन नहीं करना पड़ेगा, इतना फ़र्क है। नंबर है four zero four four one eight six zero one nine.
Zero zero one लिखकर four zero four four one eight one nine.
six zero one nine.
अच्छा
जी, और ये नंबर फ्री, ये टैक्स फ्री करना है, मैं, मैं हमें कोई चार्ज नहीं करता मैं, ठीक है।
अच्छा, तो
अच्छा, वो जो मैसेज है, जब वहाँ पे बॉडी पे मैसेज लिखते हैं ना, वहाँ पे लिखें जिंदगी, Z I N D A G I.
ज़िंदगी यानी जैसे हरदम रवां है ज़िंदगी के हवाले से, क्योंकि आप बात करेंगे तो ज़िंदगी लिख कर और फिर आप ये नंबर आगे डायल करें या टेक्स्ट मैसेज करें इस पर, तो वो वो तफसील आपके पास भी पहुंच जाएगी और हमारे पास हरदम रवां ज़िंदगी के तक भी वो आपका क्वेश्चन पहुंच जाएगा।
हाँ जी, हाँ जी, जी,
तो फिर हम दोनों मिलकर आपको उसका जवाब दे सकते हैं।
इंशाल्लाह इंशाल्लाह। इस सेकंड ऐड ऐड करना चाहता हूँ, अगर आप इस प्रोग्राम को बाद में सुन रहे हैं जब लाइव नहीं है तो उस वक्त भी आप टेक्स्ट कर सकते हैं, मैं बाद में भी हेल्प कर दूंगा।
जी जी जी
अगर आप ये रिकॉर्डिंग में सुन रहे हैं, रीप्ले में, तो उस वक्त भी आप इस नंबर पे zero one one zero zero one four zero four four one eight six zero one nine और मैसेज में ज़िंदगी लिख के भेजें ताकि मुझे पता हो कि इस प्रोग्राम से आए हैं, तो I will help.
हम्म हम्म अच्छा, तो और हमने आपकी एक तस्वीर भी अपने फेसबुक पर पोस्ट की है जिसमें हमने ये नंबर पोस्ट किया, जिस पर आपने ये नंबर दिया हुआ है टेक्स्ट मैसेज के लिए।
जी
तो बेहद शुक्रिया Siddique साहब। एक हमारे हीरो भाई ने लिखा हमारे फेसबुक पेज पर कि हम जैसे गरीबों के लिए क्या आपकी कंपनी में कोई जॉब है?
अच्छा, असल में ये जो गरीबों के लिए पहली बात यह है कि मैं भी गरीब ही था, अभी मैं दिल से अभी भी गरीब हूँ। वो ये पैसों के पैसों की गरीबी और अमीरत नहीं होती, ये ये ना गलत डेफिनेशन है।
हम्म
अब ये फाइवर पे ये जॉब ही मैं बता रहा था, आप रोज का एक काम करें पाँच डॉलर का, उधर सिर्फ एक दस पंद्रह बीस मिनट आधा घंटा लगता है,
तो हीरो भाई आप जाइए F I V E double R dot com पर, F I V E double R dot com पर जाएं, वहाँ बहुत सारे ऐसी जॉब्स हैं जो आप घर बैठकर कर सकते हैं और आप ने समझ लीजिए कि अपनी अपने पाँव पर थोड़ा बहुत आप खड़े हो जाएंगे।
ठीक है।
और ये उन सब के लिए जो इस वक्त हमारा प्रोग्राम सुन रहे हैं कि अगर आप घर से बैठकर कुछ काम करना चाहते हैं और आप बिल्कुल बेरोज़गार हैं तो आप इस वेबसाइट पर जाइए, बहुत सारे जॉब्स वहाँ पर अवेलेबल हैं, इतने कि आपके अपने स्टूडेंट लाइफ में जो खर्चे हैं वो निकल सकते हैं। अच्छा, तो ये तो हो गई बातें आपकी आपके फेसबुक के हवाले से, लेकिन आ, फिर भी आ, अगर वो लोग जो कि ऑनलाइन नहीं जा रहे या ऑन ग्राउंड मौजूद हैं, सरमाया का कारोबार करना कर रहे हैं और या करना चाहते हैं और उनके पास सरमाया है ही नहीं, सिर्फ स्किल्स हैं, तो फिर वो जो दरमियानी लोग हैं या ये जो दरमियानी फर्म्स हैं उनको कांटेक्ट करने के लिए भी तो पैसा चाहिए ना।
नहीं जी, कांटेक्ट करने के लिए पैसे नहीं चाहिए। वो आप लिंक्डइन पे अपनी प्रोफाइल बनाएं, आप उनको बताएं कि मेरा ये आइडिया है, ये मेरी प्रोडक्ट है, ये मैं बनाना चाहता हूँ, मेरे पास मतलब मैं कि मैं इन्वेस्टर पार्टनर ढूंढ रहा हूँ। ये असल मज़े की मैं बात बताता हूँ आपको, ये ऑडियंस के लिए, कि जो लोग पैसे वाले हैं ना उनके पास टाइम नहीं होता।
हम्म
ठीक है, ये एक फनी सी बात है कि अगर आपके पास टाइम भी नहीं है और पैसे भी नहीं है तो you are in a wrong business.
अच्छा अच्छा अच्छा
If you don't have money and you don't have time, you are in a wrong business. या आपके पास पैसे होते हैं या टाइम होता है, दोनों चीजें इकट्ठी नहीं होती यूजली।
अच्छा अच्छा,
अगर दोनों ही नहीं है तो आप, आप वो जो काम कर रहे हो वो it's not going anywhere.
तो उसको ख़त्म कर दें और कोई ऐसा काम ढूंढें जिस जिसमें या तो आपके पास वक्त हो या आपके पास पैसा हो।
जी, अब जो सक्सेसफुल लोग हैं उनके पास पैसे होते हैं तो उनके पास टाइम नहीं होता। इसी बात पे मैं बात कर रहा हूँ ना।
हम्म
वो चाहते हैं बल्कि कि जो जिस बंदे का कोई बहुत अच्छा आइडिया है, बड़ा यूनिक है और वो कॉन्फिडेंट है कि वो कर सकता है, वो उसमें अपने पैसे वो खुद इन्वेस्ट कर देंगे।
हम्म
आप क्या करें कि आप लिंक्डइन पे अपनी प्रोफाइल बनाएं, L I N K E D I N dot com, free है,
<laughs> ये ये ज़रूरी है, फ्री है।
फ्री है। मैं ये मैं बिल्कुल पाकिस्तान के लिए मैं फ्री बात करूंगा ना सारी, क्योंकि मैं भी उस वक्त यही सोचता था कि फ्री की भी कोई चीज़ मिला, ये पैसे क्यों मांग रहे हैं, ठीक है ना।
अच्छा हाँ जी जी अच्छा, तो लिंक्डइन में अपना प्रोफाइल डाल दें।
प्रोफाइल ये ऐसे अपना जैसे रिज्यूमे, बायोडाटा, सी वी जिसे कहते हैं पाकिस्तान में, बायोडाटा वगैरह, वो अपना पूरा वही आपने सारा लिख देना है, उसमें अपना लिखें सारा।
हम्म
ऐसे समझें जैसे जो आपका इन्वेस्टर है ना वो पढ़ रहा है। आप दिमाग में ये सोचें कि इन्वेस्टर पढ़ रहा है ये रिज्यूमे ना, और वहाँ पे तीन सौ मिलियन लोग हैं, जितने इन्वेस्टर हैं मेजोरिटी जो है ना वो सारे उस पर ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं।
अच्छा
आप वहाँ से उनको कहें कि मेरे उनको रोज के दो चार लोगों को भेजना शुरू कर दें बस।
अच्छा, तो
और इवेंचुअली अल्लाह ताला जब आपका काम होना होता है हो जाता है। आपका काम जो है ना, रिजल्ट आपका बिजनेस नहीं है, आपका काम जो है ना एफर्ट करना बिजनेस है।
एफर्ट आपका बिजनेस है और वो एफर्ट जाहिर है जो करता रहेगा उसको कामयाबी ज़रूर मिलेगी।
बिल्कुल
इस वक्त टेलीफोन पर हमारे साथ पाकिस्तान से एक साहब मौजूद हैं, हम
जी अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम इसरार है जी।
इसरार साहब जी।
मैं Siddique भाई के साथ मेरी काफ़ी पुराना ताल्लुकात है इनके साथ और माशाल्लाह जी
अच्छा अच्छा, इसरार साहब, इसरार शरीफ साहब।
जी जी इसरार शरीफ साहब जी जी बिल्कुल।
इसरार शरीफ साहब बहुत शुक्रिया। आ, और हमने अप, अभी अपने मेहमान से ये सवाल ज़रूर पूछना था और उन्होंने अभी बताया भी है कि वो अपने पाकिस्तान के लिए जो जो लोग जिनको ये अपना छोड़ कर आए हैं यहाँ पर अमेरिका में, उनके लिए क्या कुछ कर रहे हैं। तो पहले मैं इनसे ये सवाल कर लूँ, फिर मैं आप तक आपकी तरफ आती हूँ। Siddique साहब बताइए कि आप अपने बाकी बातें बाद में करेंगे क्योंकि अब हमारे साथ इसरार साहब मौजूद हैं। क्या आपने अपने आबाई वतन पाकिस्तान को पे बैक करने के लिए कुछ किया या कर रहे हैं, तो हमारे सुनने वालों को बताइए।
जी। पहली बात यह है कि मैं मैं I am so thankful कि ऑफ कोर्स अपने मुल्क का होता है, और ये मैं कितना भी करूँ वो थोड़ा है। ये पहली बात ये, ये नहीं मैं कोई एहसान नहीं कर रहा, मैं तो ये इतने लोगों ने मुझे हेल्प की हुई है, मैं उनका थैंकफुल इनफ नहीं हो सकता। जैसे आप पेरेंट्स का इनफ नहीं कर सकते ना, जो ये जो आपका कंट्री होता है ये भी मदर लैंड होती है ना, वो माँ ही होती है आपकी।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो बिल्कुल उसी तरह मैं जितना भी करूँ वो कुछ भी नहीं है, ठीक है।
अच्छा
अब मैं इसमें ये कर रहा हूँ, ये इसरार भाई के साथ इनकी नॉन प्रॉफिट है al-shariffoundation उधर फैसलाबाद के एरिया में, समुद्री के एरिया में। अब ये माशाल्लाह ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, I am so happy. और ये अब अमेरिका में अपनी वो five o one C three register करना चाहते हैं। अब मैं ये एग्जांपल इसलिए दे रहा हूँ ताकि एवरीबडी can listen इनके इसका मतलब क्या है। हालांकि इसमें एक तो ये कि आप पैसे की करके हेल्प कर सकते हो किसी की। अब मैं चूंकि जॉइंट वेंचर का बंदा हूँ, I know so many people. अब मैं इनको अगर सही बंदे के सही रास्ते पे लगा दूं, एक सही बंदे से कॉन्टेक्ट करा दूं जो इनका ये काम कर दे, फिर उसके बाद चूँकि जितने ये अमेरिकन जो लोग हैं जिनके साथ मैं काम करता हूँ, सारे बड़, लोग बड़े अच्छे हैं। लोग ऐसे समझते हैं अमेरिका में ऐसे ऐसा ऐसा कुछ नहीं है। वो अपने थोड़े थोड़े भी पैसे दें तो इनका माशाल्लाह जी ये इतने हज़ारों लोगों को रोज लोग खाना खिलाते हैं।
जी, तो यही मैं इनसे पूछूंगी, इसरार शरीफ साहब, आप बताइए कि आप वो कौन सा फलाही काम कर रहे हैं जिसमें हमारे Siddique साहब आपके साथ ताउन कर रहे हैं, हमारे सुनने वालों को बताइए।
हाँ बिल्कुल जी, मैं तो पहले आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने मुझे टाइम दिया है। और Siddique भाई ने जो हेल्प कर रहे हैं हमें, बेसिकली ये फैसलाबाद के साथ समुद्री है, उसके साथ हमारा गांव है, वहाँ पे हम तकरीबन डेली लोगों को लंगर खिलाते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट।
हम्म।
और जो हॉस्पिटल में भी होता है, फिर मंडी जो होती है जहाँ पे मजदूर लोग होते हैं वहाँ पे भी लोगों को खाना खिलाया जाता है।
अच्छा,
और ये तकरीबन चार हज़ार लोगों का खाना होता है। और इसके साथ साथ ये हॉस्पिटल के लिए अलहदा से भी हम बनाते हैं, क्योंकि जो जो पेशेंट्स होती हैं जिस तरह उनको खाने की रिक्वायरमेंट्स है वो डॉक्टर जो रिकमेंडेशन करता है उस लिहाज से उन, उनका ख्याल भी रखा जाता है।
तो तो ये फाउंडेशन जो है किसने कायम की थी और किस मकसद से कायम की थी?
ये मेरे फादर ने, अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करें, उन्होंने ये फाउंडेशन रखी थी। और जब उन्होंने al-shariffoundation रखी, क्योंकि शरीफ उनका नाम था तो उन्हीं के नाम से हमने al-shariffoundation रखा। तो ये हम तीन भाई हैं और उन्होंने हमसे कहा कि बेटा मैंने खाना शुरू करना है। आ, मक्का में हम लोग बैठे हुए थे, उम्रे पे गए हुए थे, तो उन्होंने हमें कहा कि बेटा ये इसको करना है।
हम्म।
तो मैंने कहा, हमने कहा ठीक है जी बिल्कुल। तो जब हमने गांव में ये शुरू किया खाना, तो रमज़ान का था टाइम और सहरी के वक्त हमने लगाया, तो कोई तकरीबन हम पूरी रात हम लगे रहे वहाँ पे, इंतज़ाम किया। लोग बहुत कम, एक दो आए लोग। तो मैंने अपने फादर को कहा कि जी ये गांव है, गांव में लोग नहीं खाते हैं खाना ना, क्योंकि शहर वगैरह में ये सारा होता है। और उन्होंने कहा नहीं कि बेटा आप लगे रहो। और माशाल्लाह जो उन्होंने फिर हमें बताया जिस तरह, और फिर इस तरह फिर लोगों का वहाँ पे आना और लोग उससे सेहतयाब हुए हैं खाने से।
अच्छा, तो ये सिलसिला कितने अरसे से जारी है?
और उन, आ, ये छह साल से जारी है जी।
छः साल से जारी है। और इसमें आप रोज़ाना चार साढ़े चार हज़ार लोगों को मुफ्त खाना खिलाते हैं।
हाँ जी
और और इसके अलावा भी आप बता आप कुछ और भी करते हैं, बच्चियों की शादी वगैरह का अरेंजमेंट भी होता है इस फाउंडेशन के तहत?
जी जी हमारे जी हाँ, बच्चियों की भी शादी का अरेंजमेंट होता है, जो बारह रबी अव्वल को हम लोग करते हैं शादियाँ, इज्तिमाई शादियाँ होती हैं। वो तकरीबन कोई पचास से ज़्यादा लोग उसमें शामिल होते हैं और उसमें मुसलमान और जो क्रिश्चियन होते हैं वो भी शामिल होते हैं। और इनका भी इज्तिमाई शादी का प्रोग्राम पूरा का पूरा al-shariffoundation ही करती है इसमें।
अच्छा, और उसमें आप जहेज़ वगैरह भी देते हैं बच्चियों को?
हाँ, उसमें जहेज़ वगैरह की चीज़ें बिल्कुल प्रॉपर तरीके से होती हैं, जो चार यानी कि बेड होता है और जो जो उनकी रिक्वायरमेंट्स होती हैं वो सबको एक जैसी सबको देती हैं, बेसिक चीज़ें।
बेसिक जहेज़ आप वो सब। अच्छा, तो ये सारा सरमाया जो फाउंडेशन का है वो कहाँ से आता है, फंडिंग कहाँ से होती है?
अब फंडिंग हम लोग खुद भी करते हैं और फंडिंग जो है दोस्त अहबाब हैं जो मिलके हैं वो भी हमें हेल्प करती हैं इसमें, और इस तरह ये चलता है इसका इंतजाम।
हम्म। और आपके साथ अब आप आपके मिशन में शामिल हो गए हैं muhammad siddique साहब, हमारे आज के प्रोग्राम के मेहमान, और और वो उनका अब ये कोशिश है कि आपकी इस फाउंडेशन की एक ब्रांच अमेरिका में भी खुल जाए ताकि इसको और वसअत दी जाए। बेहद शुक्रिया, बेहद शुक्रिया शरीफ साहब, आपने हमारे इस इसरार शरीफ साहब, आपने हमारे इस प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला।
ठीक ठीक है जी।
muhammad siddique साहब, हमारी गुफ्तगू अभी जारी है, लेकिन एक ब्रेक का वक्त फिर हो गया है, तो पहले एक ब्रेक। और हमने muhammad siddique के उन दोस्त को भी ढूंढ निकाला है muhammad siddique की मदद से, खलील अहमद को पाकिस्तान से, जिन्होंने muhammad siddique को वो कुछ बनाने में मदद की, पहला कदम रखा जो वो आज हैं। अस्सलाम वालेकुम खलील अहमद साहब। खलील अहमद साहब, बेहद शुक्रिया आपने हमारे इस प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला।
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह।
और muhammad siddique साहब, लीजिए बात कीजिए खलील साहब से, क्या कहना चाहते हैं आप उनसे इस वक्त पूरी दुनिया के सामने?
जी खलील साहब, अस्सलाम वालेकुम। एंड फर्स्ट ऑफ ऑल मैं मिलियंस ऑफ लोग जो सुन रहे हैं उनके सामने I want to say thank you for your help.
नहीं नहीं, ये जलसा है, मुझे तो कल आपने याद कराया कि मैंने आपकी कोई हेल्प भी की थी, वरना तो बिल्कुल ऐसी कोई बात हमारी ज़िंदगी में है ही नहीं कि किसी भी नेकी को याद रखा जाए।
नहीं, लेकिन असल में इसमें ये बड़ी अच्छी आपने बात की, ये देने वाले को याद नहीं होना चाहिए कि मैंने किसी को हेल्प की है, रिसीव करने वाले को कभी भूलना नहीं चाहिए कि उसने किसने हेल्प की है।
अच्छा, और siddique साहब ने आपको खलील साहब याद रखा, और हमने आपको यहाँ पर इसलिए मदऊ किया कि हम सुनने वालों को ये बता सकें कि ज़िंदगी में कभी आप किसी की मदद करें तो चाहे उस वक्त आपके जहन में ना हो कि आप ये जो मदद कर रहे हैं उस, उसको आपको पे बैक कभी होगा, लेकिन एक वक्त ज़रूर आता है कि आपको जो जिसकी आप मदद करते हैं वो आपको ज़रूर शुक्रिया अदा करता है। और आप वो खुशकिस्मत आदमी हैं जिन्होंने जो कुछ किया था उसकी मदद लाखों लोगों के सामने muhammad siddique साहब कर रहे हैं, जो खुद अब बहुत सारे हज़ारों लोगों को की मदद कर रहे हैं। तो कुछ और कहना चाहेंगे muhammad siddique साहब? खलील साहब हमारे साथ मौजूद हैं। खलील साहब, आप आजकल क्या कर रहे हैं?
जी, मैं आजकल एक कंपनी है जो एक्सपोर्ट करती है गारमेंट्स, उसमें मैं हेड ऑफ सप्लाई चेन हूँ और ये भी जी हाँ, उसमें मेरी सारी प्रोक्योरमेंट और सारा जितना भी वैल्यू चेन के अंदर जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं उनका मैं हेड हूँ।
अच्छा अच्छा अच्छा, तो माशाल्लाह आप ने अभी तक दूसरों की मदद का वो सिलसिला जारी रखा हुआ है जो एक अरसे से आप करते चले आ रहे हैं।
अल्लाह का बड़ा एहसान है, अल्लाह से ये हमेशा हर किसी की यही दुआ होनी चाहिए कि उसका हाथ जो है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऊपर वाला ही रखे और इखलास, इसके अंदर जो इखलास है उसकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। दुनिया की कोई भी उसके अंदर तलब या उसके अंदर किसी भी किस्म की कोई भी इंटेंशन कि मैं इस वजह से ये कर रहा हूँ, बिल्कुल ऐसा उसमें अगर ना हो तो इसमें बरकत बहुत ज़्यादा होती है।
और आप अपने उन सुनने वालों से जो कि यानी माली तौर पर मुस्तहकम हैं, कुछ कहना चाहेंगे कि जब कोई तालिब इल्म आपके पास आए और आपसे अपने अपने इल्म के लिए कोई मदद तलब करे तो क्या फ़र्ज़ होना चाहिए उनका?
देखें जी, जो ज़िंदगी तो गुजारनी ही दूसरों के लिए चाहिए, अपने लिए तो इंसान थोड़े से खाने में और थोड़े से कपड़ों में गुजारा कर ले, ये बिल्कुल मुमकिन है। और दूसरों के लिए जो ज़िंदगी गुजारेगा तो इंशाल्लाह उसका उसको सबसे ज़्यादा बेनिफिट इस दुनिया में भी होगा, बरकत उसको भी मिलेगी। और जितना इखलास के साथ और किसी भी किस्म की उसकी इस दुनिया में रिवॉर्ड या कोई हुब्बे माल या हुब्बे जाह के बगैर अगर कोई भी इंसान अपनी ज़िंदगी को गुजारेगा तो अल्लाह उसमें ज़रूर बरकत देगा और उसको इस दुनिया में उसके समरात नजर आएंगे इंशाल्लाह। और आखिरत में तो जैसे हमारा हम सबका ईमान है वो तो ज़रूर मिलेगा सबको।
बे बेहद शुक्रिया, बेहद शुक्रिया खलील अहमद साहब, आपने हमारे इस प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला और हम आपका और Siddique साहब आपका भी शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने एक ऐसे शख्स को हमारे हम तक पहुंचाया जो एक बहुत नेक काम करने का आदी है शुरू से और आज तक ये चला जा रहा है, और वो एक तहरीक बन सकते हैं दूसरे सुनने वालों की कि जब भी किसी को, ख़ासतौर पर किसी स्टूडेंट को अपनी तालीम के सिलसिले में या किसी को अपने रोज़गार के सिलसिले में मदद की ज़रूरत हो और आप कर सकें तो ज़रूर कीजिए। तो गुफ्तगू को अब आगे बढ़ाते हैं। खलील साहब का शुक्रिया अदा करते हुए उनको खुदा हाफिज़ कहते हैं। अब हम आते हैं एक बार फिर Muhammad Siddique साहब, कुछ ये बताइए कि आपने अभी बहुत सारे मैगजीन्स की भी बात की और आपने ये कहा प्रोग्राम से पहले कि I make happy people happier, लेकिन साथ साथ आपने ये भी बताया कि नहीं, जो बहुत ज़्यादा हैप्पी नहीं उनकी भी मदद करते हैं आप। तो आपने अपनी फैमिली को हैप्पियर और हैप्पीएस्ट बनाने के लिए क्या कुछ किया अब तक?
अपनी फैमिली को तो मतलब माशाल्लाह मेरी एक बेटी है, अभी हाई स्कूल में है, और मेरी बीवी भी माशाल्लाह you know like यहाँ पे कर रही है, और वहाँ पे पाकिस्तान में जो फैमिली ब्रदर सिस्टर्स हैं उनके साथ भी करते रहती हैं, उनके बच्चों को भी पढ़ा रहे हैं, लेकिन वो सिर्फ पैसे यहाँ से मतलब दे सकते हैं, बाकी पढ़ना तो उन्होंने आप है।
हम्म हम्म
तो सिर्फ पैसा जो है ना वो वेरी स्मॉल चीज़ है। ये किसी को फिश दे दो कि खा लो, असल में अब मैं उस चीज़ पे पहुंचा हूँ इस इतने सालों के बाद कि किसी को खाना देने से काम नहीं होता, किसी को ये टीच करोगे ये खाना अर्न कैसे करना है,
हम्म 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 मछली पकड़ना सिखाओ।
मछली पकड़ना सिखाओ ताकि वो पकड़ता रहे और दूसरों को भी सिखाता रहेगा, ये सिलसिला चलता रहेगा।
हम्म
मछली देने से तो खा के अगले तीन घंटे बाद दोबारा उसको खाने की जरूरत है ना।
खाने की जरूरत पड़े। अच्छा, तो ये आप कोशिश कर रहे हैं कि आप अपनी बेटी को भी मछली पकड़ना सिखाए और ताकि वो अपने पाँव पर खुद खड़ी हो सके, और ये नहीं कि वो ज़िंदगी में किसी की आ, किसी के ऊपर डिपेंड ना करे, बल्कि अपने ज़ोर बाजू से जो कुछ करना है वो करे और वो कुछ करे जो वो करना चाहती है।
जी जी जी
अच्छा, जो जो लोग इस वक्त हमारा प्रोग्राम सुन रहे हैं उनको अगर मैं कहूँ कि आपने अभी कुछ तो बताया कि जॉइंट वेंचर्स को आपने कहा कि बेस है बिजनेस को आगे बढ़ाने की, लेकिन इसके अलावा अगर कोई कारोबार शुरू करना चाहे तो step by step कुछ आप गाइड कर सकते हैं उन लोगों को जो ऑन ग्राउंड मौजूद हैं।
जैसे ये ऑनलाइन काम का तो मैंने आपको फाइवर डॉट कॉम का बताया ना, F I V E R R double R dot com.
जी जी।
बाकी जो जो किसी की दुकान है या दूसरे कोई काम है जो लोकल, वो अब उसमें उनको चाहिए क्या, बंदे को पहले तो खुद पता होना चाहिए कि मुझे चाहिए क्या।
हम्म हम्म
फिर वो चाहिए के लिए ऐसा हाँ मुझे जी और पैसे चाहिए, हालांकि ज़रूरी नहीं पैसे चाहिए, बस उसका दिमाग ही या पैसे हैं या चीज़ है, कुछ भी नहीं है दरमियान में ना। असल में उसको सीखना है कि इसको आगे बढ़ाना कैसे है।
हाँ, तो वो बेसिक उसूल क्या हैं जो बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए किसी भी जगह कोई भी बिजनेस का जो शख्स है वो बिजनेस कर रहा है तो कैसे बढ़ाए अपने बिजनेस को?
कोई किसी भी टाइप का बिजनेस आगे बढ़ाने का असूल एक ही है।
हम्म
उस बिजनेस में जो बड़े लोग हैं उसी बिजनेस में उन्होंने वो भी उस तरह छोटी दुकानों वाले ही थे पहले, वैसे वो नजर नहीं आ रहा ना, वो पहले दस बीस साल पहले होते हैं ना।
हम्म हम्म
उनसे सीखो कि उन्होंने कैसे अपने आप को छोटी दुकान से बड़ी पे कैसे लेके गए, और प्लस कि उन्होंने कौन सी गलती की जो मैं अवॉइड कर लूं। ये इसको एक्सपीरियंस कहते हैं ना, तजर्बा हो गया, उससे तजर्बा सीखो।
हम्म अच्छा।
फिर वो बताएंगे आपको थोड़े से पैसे चाहिए, बाकी ये कर लें। जब आप उसके, बल्कि ये मैं बताऊं कि जो बड़े लोग होते हैं ना आपसे, जब उसके पास अपने कोई इंटेलिजेंट बड़े अक्लमंद क्वेश्चन लेके जाते हैं ना, सवाल पूछते हो, उनको जब समझ आ जाएगा ये बंदे को काम का पता है लेकिन सिर्फ पैसों की कमी है ना।
हम्म
आप इमेजिन करेंगे एक बहुत बड़ा बंदा आपके एरिया में हो जिसका दुकान हो या कोई भी कारोबार हो आपके अपने कारोबार के सिलसिले में, वो थोड़ी सी भी आपको मदद कर देना, पैसों की जरूरत नहीं होती।
हम्म
वो आप आप सौ रुपए में चीज लेके डेढ़ सौ में बेच रहे हो, वो तो इतना वॉल्यूम ले रहा है उसका, तो वो पचास रुपए में बेच रहा, ले रहा होगा ना।
हम्म
तो वो सिर्फ यही कर दे कि यार जहाँ से मैं लेता हूँ ये चीज़ वहाँ से ले लिया करो, मेरी मेरी जो खरीद है ना वो पचास रुपए की है, तो आपका तो पचास रुपए प्रॉफिट ये अगले सेकंड में बढ़ गया ना।
हम्म
आपको तो पैसे तो पचास रुपए और एडिशनल मिल गए, जो एडिशन कोई नया कस्टमर भी नहीं चाहिए आपको, जो आपके क्लाइंट हैं, जो जो ग्राहक हैं वो तो वही है ना, और आपका प्रॉफिट पचास रुपए बढ़ गया।
हम्म
इतनी सी बात करने से अगर बंदा थोड़ी सी भी हेल्प कर दे, आप जो बंदा आपकी हेल्प कर रहा है उसको तो कुछ उसका क्या नुकसान हुआ, कुछ भी नहीं।
अच्छा, तो ये बेसिक उसूल हैं जो अच्छा कारोबार करने के लिए, कारोबार को बढ़ाने के लिए, लेकिन उसमें वो जो दयानतदारी वगैरह, जो अखलाक वगैरह, उनकी अहमियत
बहुत अहमियत है। इसको इंग्लिश में कहते हैं अगर आपकी कोई नो इंटेग्रिटी नो बिजनेस।
अगर आप अंदर से साफ नहीं हैं और आप जो कमिट करते हैं वही आप करते नहीं।
हम्म
इस्लाम में हम माशाअल्लाह मुसलमान हैं, वो कहते हैं कि जो आप जो आपने करना है ना, जो आपने किसी को अगर यस हाँ करनी है तो वो वही करो जो आपने काम करना है, वरना तो आपने बददयानती कर ली ना, प्रॉमिस तोड़ दिया।
हम्म तो
तो इसमें भी वही एक बिजनेस में भी वही उसी को ही अपनाएं। अगर आप अंदर से फ्रॉडी हैं, झूठ बोलते हैं, ऐसी हाँ कर दिया यार मैंने ऐसी हाँ कर दी बस ताकि जान छुड़ा लूँ इससे ना, उससे काम नहीं होता।
और इसी तरह यहाँ अमेरिका में अगर कोई कारोबार करना चाहे, वहाँ पाकिस्तान में बैठकर या ऑनलाइन करना चाहे, उसके लिए वो क्या करे?
मैं मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, ये फाइवर का मैंने बताया, मैं बार बार उसका बता रहा हूँ। मैं एक बंदे को इंडोनेशिया में जानता हूँ, मिला तो कभी नहीं हूँ ना, उसको इंग्लिश नहीं आती और मुझे उनकी अपनी ज़ुबान नहीं आती, ठीक है।
हम्म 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 हम्म
वो बीस हज़ार डॉलर बना रहा है वहाँ बैठा हुआ, ये पाँच पाँच डॉलर करके।
इसी फाइवर के थ्रू। अच्छा।
ये इसमें सिर्फ वो पाँच डॉलर तो वो छोटी सी चीज़ है ना, अगर वॉल्यूम ज़्यादा होगा तो वो पैसे बढ़ जाएंगे।
हम्म हम्म
तो ये ये मैं यूरोप में भी एक बंदे को जानता हूँ जो तकरीबन बीस हज़ार डॉलर से ज़्यादा बना चुका है इससे। आप इमेजिन करें पाकिस्तान में बैठा बीस हज़ार डॉलर तो वो करोड़ों में जाता है ना, काम लाखों में जाता है।
लेकिन अगर वो ये तो हो गई ना ऑनलाइन बिजनेस की बात, लेकिन अगर वो यहाँ कोई चीज़ भेजना चाहे, एक्सपोर्ट करना चाहे तो इंडिविजुअली ऐसे।
वो भी वो भी कर सकता है, क्योंकि लिंक्डइन पे आप जाएं और जिस चीज़ का आप एक्सपोर्ट करना चाहते हैं वहाँ के यहाँ के एजेंट होते हैं उस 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 टाइप के ना, जो ब्रोकर्स होते हैं, जो जो डीलें आपस में कराते हैं ना दोनों साइडों पे।
हम्म हम्म
आप एंड पे जिस कंपनी को आपने चीज़ भेजना चाहते हो उसको ना कॉन्टैक्ट करो, वो खुद नहीं चाहते पाकिस्तान से डील करना। दरमियान में लोग होते हैं ब्रोकर, डीलर जिसे कहते हैं, आप उन डीलर से राब्ता करो।
हम्म अच्छा।
वो वो लिंक्डइन पे सारे अवेलेबल हैं, आप उनसे कहो कि ये मेरी चीज़ है, मैं ये सप्लाई कर सकता हूँ और ये मेरा, उनके पास बहुत बहुत स्टोरों के ग्राहक होते हैं ना, उनसे रिलेशनशिप बना लो, वो आपका ही वो सप्लाई शुरू करा देगा।
अच्छा। अच्छा, तो ये हो गई कि अगर कोई शख्स इन, इन, इनफरादी तौर पर कोई बिजनेस करना चाहे किसी दूसरे मुल्क में तो वो डीलर्स को ढूंढे, ये है जदीद तरीक़ा।
जी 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 बिल्कुल।
और और ये ऑनलाइन। लेकिन ये बताइए कि हमारे यहाँ जो पाकिस्तान में जो यूनिवर्सिटियों में और निसाब पढ़ाया जाता है, क्या आप समझते हैं कि उनमें ये प्रैक्टिकल बिजनेस की की जो चीज़ें पढ़ाई जा रही हैं वो काफ़ी हैं?
नहीं, ये वैसे पूरी दुनिया में नहीं है काफ़ी।
हम्म
असल में अब ये अनफॉर्चुनेट फैक्ट है कि जो स्कूलों में पढ़ाया जाता है ना, वो तो किसी को नौकरी के लिए तैयार किया जाता है, बिजनेस के लिए तैयार नहीं किया जाता कभी भी।
हम्म अच्छा।
वो जो ये पुराने ज़माने का सिस्टम है, अमेरिका में भी यही हाल है कि उन्होंने वो जो बड़े बड़े जो बिलियनर्स लोग थे, उन्होंने अपने लोगों के लिए, अपने वर्कर को ट्रेन करने के लिए ये सारा सिस्टम शुरू कराया था ना, वो अभी भी ऐसे चल रहा है। तो बिजनेस का जो काम है, जो लोग बिजनेस में हैं आप उन्हीं से सीख सकते हो। एजुकेशन सीखो ताकि आपको सीखना समझ आ जाए। ये जो डिग्री होती है ना, वो कहते हैं हाँ इसने एम ए किया हुआ है, एम ए का मतलब मैं तो कहते हैं एम ए किया हुआ है, जब उसे बात करो तो पता ही नहीं चलता किसने एम ए किया हुआ है कि नहीं।
तो तो इसका मतलब ये कि ये ज़रूरी है कि अगर आपने बिजनेस के शोबे में आना है तो बिजनेस के लोगों में उठें बैठें।
बिल्कुल, आपकी जो इनकम है ना किसी बंदे की, उसमें मैं भी शामिल हूँ, उसमें आप भी शामिल हैं और जो सुन रहा है वो उसकी भी शामिल है। उसके जो बेस्ट फाइव फ्रेंड्स है ना, उनकी एवरेज है, औसत ले लेना।
हम्म
अगर आप मैं अगर मैं लेट से मैं आपसे पूछूं कि आप कितने पैसे बनाती हैं, तो वो तो बड़ा पर्सनल सा सवाल हो जाता है ना।
जी जी।
अगर मैं आपके पूछूं आपके पांच फ्रेंड्स कौन से, उनकी क्या इनकम है, जो उनकी सबकी जो औसत आएगी वही आपकी इनकम है। क्योंकि हम अपनी सोसाइटी क्या इंग्लिश में कहते हैं, you are known by the company you keep. तो अगर आपको अब जो आपके फ्रेंड्स हैं, ये नहीं कि पुरानों को छोड़ दें, वो वो भी फ्रेंड रहेंगे, लेकिन आपके जो क्लोज फ्रेंड हैं, बिजनेस वाले जो फ्रेंड हैं, वो आपसे बड़े लोग होने चाहिए। वो क्या है कि जब आपको कोई हेल्प होगी तो वो हेल्प भी कर देंगे, प्लस आप उनसे सीखोगे भी, प्लस अगर चूंकि उनकी इनकम आपसे ज्यादा है तो आपकी इनकम भी बढ़ना शुरू हो जाएगी। ये वर्ल्ड वाइड प्रोवन फैक्ट है।
बेहद शुक्रिया, बेहद शुक्रिया muhammad siddique साहब, आपने हमारे सुनने वालों को कामयाब बिजनेस करने के गुर बता दिए और।